नमस्कार बाजार आज और कल में आप सभी का स्वागत हैं मैं हूँ स्वाती रायना इस शो में हम आपको बताएंगे बाजार में आज का पूरा आक्षन साथी कल शेरों में कहां पर मिल सकते हैं आपको कमाई के शांदार मौके आप भी पूछे हमसे सवाल हमारा वट्सेप न जाने के लिए जी बिजनिस के मैनेजिंग एरिटर अनुल सिंग्वी से हम करेंगे खास बाज़ीत और साथी एक और खास मैमान आनंद राथी सेक्योरिटीज के सिधार सिधानी हमारे साथ हैं उनसे भी करेंगे खास चर्चा और जानेंगे कहां पर आपको मिल सकते हैं साथ हजार ने आज दमदार रिकवरी दिखाई निफ्टी में खास तोर से हमने देखा निशले स्तरों से सबाद 200 अंकों का सुधार दिखा निफ्टी बैंक ने हाला की हैरान किया और यहाँ पर निशले स्तरों से 1100 अंकों की रिकवरी यहाँ पर हमने आज होती हुई कारोबार के अंध में सेंसेक 224 संग फिसल कर 60,000 से उपर बंध हुआ, निफ्ती 46 अंकों की गिरावट के साथ बंध हुआ और आएप एडिटर्स टेक में अनलची से समझते हैं कि इतनी तेज गिरावट के बाद बाजार में शांदार रिकवरी आई कहां से बारती बाजारों में दिखा आज भारी उतार चरावा का सेशन और कल देर रात अमेरिका में महेंगाई दरें बढ़कर आने के बाद जो धुलाई और पिटाई हुई, उसको देखकर तो बड़ा दर था, एडिजी जेक्स निफ्टी साड़े 300 पोंट नीचे, खुले भी लेकिन जहां कुले, वहां से सपोर्ट लेने की कोशिश जो हुई निफ्टी की वो काबीले तारीफ थी और दीमे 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 बाजार निचले स्थरों से बढ़कर दिन के निचले स्थरों पर खुलकर दिन की उपरी स्थरों पर जाकर हुए बंद, एक बार 8100 के आसपास और फाइनली क्लोजिंग 8000 के आसपास मामूली से गिराउट मैसे डंको की जो किसी भी तरह से बुरी नहीं और लगातार दूसर दिन 8000 के उपर बंद होने में कामयाब, आज फिर से ड्राइविंग सीट पर था बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी खुला 40300 के आसपास हलकी गिराउट के साथ, हलकी इसलिए कह रहा हूँ, ग्लोबल मारकेट के माहूल को देखकर काफी कुछ गिर सकते थे, लेकिन बैंक निफ्टी ने जो रफ़तार पकड़ी, माई गॉड, 40300 से 41600 तक की यातरा की, यानि की निशले सुनते, 1300 पॉइंट के दमदार रिकावरी जिन बात से अब ये हाईस्ट लेवल है, जहां पर बैंक निफ्टी आज जाकर बंद हुआ है, तो इतना तगड़ा एक्शन और लाइफ टाइम हाई जो है, 41,829 के आसपास उसके बेहद करीब बैंक निफ्टी पहुचता हुआ दिका है, तेजी में योगदान सबसे ज़्याद के माजुद भारती माजा सबसे बैतर प्रजेशन करते हुए, सबसे कम-कम जोर निफ्टी पर और सबसे बैतरी मजबूती बाकी ब्रोडर मार्केट में आज देखने को मिली, तो सुबह खुलने के पहले मूर माहुल बिलकुल अलग और बंद होते वक्त पूरे तरह से चेह देख लें हम और क्या स्ट्राटिजी रखें? ये सारे ही फैक्टर्स प्ले आउट कर रहे हैं इंडिया के स्ट्रेंथ में, इसका मतलब ये बिलकुई ना लगाए कि हम अमेरिकन मार्केट से परे हैं या डीकपल्ड है, डेफिनेटली इंपक्ट जरूर रहेगा, बट ओवर और प्रस्पेक्टिव से भागती बाजार का हैं और खरीदे, ओके तो बाजार पर राय रही और स्ट्राटेजी जाने हमने सिधार से अब हफता दस दिन या फिर महीना दो महीना इन फाक्ट जो आप अपना पॉजिशनल टार्गेट देते हैं व्यू देते हैं जिस स्टॉक पर वो आपकी पसंद जानना चाहेंगे और लाउन टर्म के लिए कौन से स्टॉक पर खरीदारी के आपके राय रहेगी? अब बात करते हैं लंबे समय के लिए लाउन टार्गेट आपको रखना है। लाउन टर्म परस्पेक्टिव से आपको जो खरीदना है वो है PVR एक्जिबिशन स्पेस मल्टिप्लेक्स स्पेस की कम्पनी PVR पर खरीदारी की राय है। टार्गेट आपको रखना है 2200 रुपे का अब क्यों खरीदना है? 1200 रुपे से करीबन 2500 रुपे पर आवरेज टिकेट ट्राइज हो चुका है। फूड और बेवरेजेस पार्ट जो बहुत बढ़ा स्टे है इसके बिजनस और आई का। उसमें भी इजाफा देखा है करीबन 134 रुपे 96 रुपे के सामने। तो सभी दिशाओं में PVR अच्छा बिजनस कर रही है, फुटपॉल्स 75 परसन से बढ़ रहे हैं, 125 स्क्रीन आइट करने की योजना, PVR पे खरीदारी की राई, 2200 रुपे का टार्गेट एक साल का प्रस्पेक्टिव। ओके तो सिधार सिधाने की दो पिक्स हमारे पास आई, महीना दो महीना का नजरिया, पुजिशनल व्यू, KPIT टेक में खरीदारी की सला और लंबी अवदी के लिए PVR में खरीदारी की राय दे रहे हैं सिधार सिधार सिधानी, आई एप शो में कुछ दर्शकों की सवाल भी साड़े 500 की, इस्पेशली दिन के निशले सर से शेर में हमने शानदार रिकावरी दे के और शेर निफ्टी के टॉप गेनर्स में शामिल भी हुआ, SBI में इन्हें लगबग 14,000 का मुनाफ़ा भी है, क्या करें इस टॉक में? देश की सबसे बड़ी का, अगर बैंक कोई हो तो वो है SBI, आप सबी जानते हैं कि सबसे जादा ऐसेट अगर किसी के पास आज देश का हो, वो SBI के पास है, तो मुनाफ़ा कर रहे हैं, बने रही हैं, बैंकिंग स्पेस में और भी उच्छाल आ सकता है, तो SBI पे बिलकुल बने रहने की सला, बहुती बहती बहतीरिन कमपनी नतीजे, अगर पिछले दो-तीन कौर्टर की बात करो, दमदार नतीजे, अगर आई में ग्रोथ, निम्स बहतर, जी एनपी, एननपी में कटोथी, प्रोविजनिंग बहतर, SBI अच्छी कमपनी और सबसे बड़ी कमपनी प के पास है, खरीद है 234 की, टाटा पावर पर खास राय आपके लेना चाहेंगे, पावर सेक्टर की बड़ी कमपनी, फिलहाल कुछ मुनाफिपर भी है ये, टाटा पावर, क्या करें? स्वाथी, आप जानते हैं कि टाटा पार मैंनी एक है, तो इस पर मैं बने रहने की सला दूँगा, बिजली की तरह भाग सकती है आप टाटा पार, क्यों? पिछले एकाट कॉर्टर से थोड़ इसी थंडी रेंजबाउंट पे है, स्टॉक 200-240-50 के आसपा से रह रह रहा है, तो मैं मानता हूँ कि ये तिमाई के नतीज़ अगर दमदार आए, तो ये स्टॉक फिर से 300 के छलांग मार सकता है, हमारा टाटा पार के 300 के उपर का है, ह कहीं पर भी गिरावट आए, एट करना मत भूलिएगा, ओके टाटा पावर बने रहने की सलह और गिरावट में और खरीदारी करने की राय आ रही है, सिधा सिदानी के अगला सवाल, जजज़र से बियल गुपता सहाब पूछ रहे हैं जोमैटो पर, 275 शेर खरीद है इनकी 604 की, जोमैटो पर राय लेना चाह रहे हैं, क्या करें, फिलहाल जबर दस नुकसान जेल रहे हैं ये, और इन फैक्ट बेल गुपता हमारे साथ कॉल पर भी है, गुपता सहाब स्वागत करते हैं आपका शो में, जोमैटो आपने लिया है, कब लिया और कब तक होलड़ ओक नुकसान तो भारी है, लेकिन क्या तरहें? तो आपको एक कंपनी जरूर सला दे सकता हूँ, और वो है, मैप माई इंडिया, मैपिंग, डिजिटल मैपिंग की कंपनी, बी टुबी बिजनस में 80% का मार्केट शेर, कौनसी कौनसी कंपनी को सप्लाई नहीं करते हैं, अपने मैपिंग सेर्विसेस, बीम ड़ू, मारूत ची, फोन पे, पे टीएं, उबर और कई कंपतियों को मैकडोनल्स, तो मैप माई इंडिया, CE इंफो सिस्टम पे खरेधरी की राए, जो मैटो से निकल जाएं सिजु मैटो से निकल जाएं Map My India CE Info System जिसे कहते हैं उसमें जाने की राय आ रही है हमारे आज किस पर सिधार सिधाने की चलिए अगले कॉलर से बात करते हैं लखनाउ से स्वाती गुपता हमारे साथ स्वाती जी वेलकम तु दे शो बताएं कर सकते हैं जिबस वन मंथ ओके छोटा नजरिया एक महीने का नजरिया हिंडाल को पर लेकर चल रही है क्या राय देंगे इन्हे बने रहने के सहला क्योंकि मजबूत कंपनी है नॉन फेरस पेस की हिंडाल को और केपेक्स प्लान भी है अच्छी कंपनी है यूरोप में जैसे साफसे शॉटफाल हम देख रहे है प्लान्ट का स्टील को ज़रूर इंपक्ट होगा मेटल को इंपक्ट होगा हिंडाल को बने रहे हिंडाल को बने रहे सला आ रही है सधासिदाने की चलिए अगला सवाल लेते हैं चंडिगर से रिशब मलहोतरा पूछ रहे हैं वेदानता पर सवाल साड़े 400 शेर 275 है इनके खरीद इस पर शेर में हमने देखा 10% का उच्छाल भी देखने को मिला वेदानता पर क्या रहे रहेगी आपकी सिधार जी फिलाल अच्छा मुनाफा है ने सोचना ही नहीं है स्वालती इस पर बने रहना है और फॉक्सकॉन के साथ जो साब चे शटडाउन, इलेक्टिसिटी के प्राइज जो उचल गए है गैस की सप्लाई शॉटेज पे, मेटल, स्टील ये सभी को फाइदा होगा दूसरे देशों के कमिपनियों को, तो इसमें विदानता भी एक है, तो विदानता पे बने रहे हैं. अगला सवाल, राइगर से गिनेज जैन सा भेज रहे हैं, आई-ओ-सी है, इनका स्टॉक 3,000 शेर, खरीद है 72 रुपए 26 पैसे की, आई-ओ-सी, क्या खास स्ट्राइजी आपकी तरफ से सिधार कुछ नुकसाने नहें? मुझे तो कम समझ में आता है ये शेर, और ये भाव पर मैं मानता हूँ कि आप निकल जाए, गैस की कंपनियों पर आप अपना डाव लगा सकते हैं, जैसे कि गुजराद गैस, वन आफ दो ऑई-लन गैस की कंपनी, उस पर दाव लगा है, आई-ओ-सी पर मुझे बहुत जा ओके, आई-ओ-सी से निकलने की सला आ रही है आपके पास, और गुजराद गैस में आप एंट्री ले सकते हैं, ऐसा मानना है, सिधार सिदानी का अगला सवाल प्रयाग राज से विनैस सिंग सहाब, टी-सी-एस, पचास शेरिन के पास है, खरी दिन की 3129 की, टी-सी-एस पर आए मांगना चाह रहे हैं कि क्या करें इस टॉक में, जिस पर इन्हें कुछ नुकसान है विनैस सिंग साब के जो प्रशन है, उस प्रशन से मैं बहुत ओके प्रशनों को जवाब दे दूँ, टी-सी-एस पर बहुत लोग चिंतित है, कंसर्ण है, टेंशन ले रहे हैं, चल तो रहा नहीं है, सर क्या बात करते हैं, एक चीज़ कह दूँ, कि अगर आपको भारत दे इस या इंडिया पर थोड़ा सा भी confidence हो, तो टी-सी-एस में बिलकुल confidence रखना पड़ेगा, देश की सबसे बड़ी technology की company, सबसे अवल नमर की company है, और इतना भी कह दूँ, कि एक company ने जब दाम चल लेते, अर्टी-सो के, तो पैतालिस सर रुपए में buyback किया, 18,000 करोड के quantity के shares, तो आप सोच सकते कितना confidence है, company वो अपने ही खुद के business पे, थोड़ा सा सयम रखे, धीरज रखे, TCS बिलकुल आपको अच्छा मुनाफ़ा दे सकता है, बने रहने के सला, पूरी तरिके से, अगला सवाल, वापी वर्दमान से प्रतिभाप प्रयाग का, सवाल है, टेक्स्टाइल्स पर 500 शेर और 310 इनकी खरीद है, इस पर, वर्दमान टेक्स्टाइल पर माफ कीजिए वर्दमान टेक्स्टाइल पर सवाल है 500 शेर इनके पास है और 310 इनके खरीद है और कुछ मुनाफ़ा भी है क्या करें अगर लेना चाहे तो ले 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 क्योंकि यहां पर मस्बूती बहुत है और एक रैली एक मुमेंटम ज़रूर बना हुआ है इसको आप प्रेयोग करें अधिटे बिल्लाफ आशेने बीटेल कल के बाजार पर क्या रहे खास स्ट्राटेजी और बाजार के लिए एहम संकेत समझते हैं अनर्जी से जहां तक कल के बाजारों का सवाल है भारती बाजारों के बंद होने के वक्त डाव फ्यूचर्स लगबख सवा सो पॉइंट ऊपर थे और नैस्टिक फ्यूचर्स लगबख सक्तर पॉइंट मजबूत हो यानि कि कल की तेज गिरावट के बाद हो सकता है अमरिका में हलकी फ 25 दिनों से अच्छी खरीदारी के जो आकड़े आ रहे हैं आज के सेशन में यह देखना इंटरसिंग होगा कि किसने खरीदा किसने बेचा वो एक और दूसरा ट्रिगर होगा बाकी गलोबल मार्कर से संके ठीक ठाक हैं ना कोई बहुत अच्छे ना कोई बहुत बुरे उनक 75 से लेके 8200 इस रेंज पर आपको करना है फोकस बैंक रिफ्टी तो एकदम खुले नीले आकाश में ब्लू स्काई जोन में लाइफ टाइम हाई पर बंद हुआ है तो आप बैंक रिफ्टी के लिए इमीडियेटली सपोर्ट होगा वो होगा 41,000 माफ चीजिएगा 40,500 से 40,800 यह 300 पॉइंट की रेंज रेंज बड़ी है लेकिन सपोर्ट के लिए वही निकल कर आती है और जो टार्गेट बनेगा एक हल्की फुल की रुकावट है बैंक रिफ्टी के लिए 41,825 के आसपास उसे पार करने के बाद बैंक रिफ्टी भी खुले नीले आकाश में 42,000 तक कि अच आने की कोशिश कर फकता हैं. लोग के आज़ पास का सपोर्ट लिया और लगबग 1888 के जो प्रिवस दे हाई थे वहां तक की रिकवरी देखी तो काफी अची क्लोजिंग हुई है और कहने के ग्लोबल संकेतों के बावज़ूद बे जो बाज़ार ने रिकवरी दी है वो काफी रिमा के बल है आज के दिन देखोगे बेंकिंग काउंटर काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे थे सेलेक्टिव के पिटल गोड्स सीमेंट मेटल काउंटर में पॉजिटिव हूं था तो ऐसा लग रहे हैं इन सारे सेक्टर में पॉजिटिव बायस रहेगा तो दो ट्रेडिंग सेटप एक तो सीमेंस से लगातार तीन से हाराइज हार लोस बन रहे हैं दो दिन पहले ऐक पर फेक्ट बुली स्केंडल यहां पर देखने को बन रहे हैं और कहीं ने कि उपर में बदीसों बदीसों बीस तक कि अफसाइड बनने चीए तो सीमेंस का 340 की को लेनी की सला रहेगी सतर से पिछेतर र मॉमेंट हुआ है बट अभी ऐसा लग रहे है कि अप्टिक बरकरार रहना चीए इंडिया सिमेंट में में मेंजर कौर्टली ब्रेकाउट देखने को मिला है तो इंडिया सिमेंट का 260 का को लेने की सला रखेंगे इस को को हलका सादी पाए तो ले 10 से 12 के बीच में लें इसक साथ रुपे का एस्टोपलाज होगा और उपर में लगवग 19 से 20 रुपे तके टागेट इस कोल में मोमेंटम में बन सकते है बहुत अने बाद चंदन जी ऑप्शन स्ट्राटेजी बताने के लिए सिधार्त आप से जानेंगे कि कल की खरीदारे किया एक दू दिन का नजरि बिलकुल VIP Industries पे खरीदारी की राय है, क्लोजिंग 640 के करीद था, स्टॉप लॉस आपको रखना है 625 का और टार्गेट आपको रखना है 670 का, वेतलीन कम्पनी VIP Industries VIP Industries इंट्रेडे खरीदारी की सला सिधार सिधार सिधाने की तरफ से बहुत धन्यवा सिधार, थमासा शो में शामल हुए, बाजार आज और कल में बस इतना ही रुपते हैं, ब्रेक के लिए देखते रहें सी बिसमस